नमस्कार दोस्तों, आज 13 जुलाई है और आज के द Hindu में क्या और क्यों पढ़ें इसे लेकर हम फिर से हाजिर हैं। June inflation quickens to 4.8 percent as food prices climb, है ना। जून की जो महंगाई दर है वो बढ़ गई है, चूँकि आपने देखा होगा कि बहुत सारी चीज़ें के दाम बढ़ गए हैं, जैसे तूर दाल, टमाटर, प्याज, है ना, सब्जियों के दाम काफ़ी बढ़ गए हैं, तो इसके कारण से थोड़ा ऊपर हो गया है और 4.8 परसेंट तक पहुंच गया है। तो आपको फिर से इन्फ्लेशन देखना है, पहले भी देख चुके हैं तो फिर से आप इन्फ्लेशन देखेंगे, ठीक है। इसके बाद अगली जो न्यूज़ है वो पेज नंबर सिक्स पे है। पेज नंबर सिक्स पे चलते हैं, है ना। जो पेज नंबर सिक्स पे है, quiet diplomacy could ease South China Sea tension, है ना। क्वाइट डिप्लोमेसी अभी जो धीरे धीरे क्या कर रहा है भारत, जो है एक तरीके से क्वाइट डिप्लोमेसी कर रहा है, फिलीपींस को बना रहा है, ताइवान से साथ संबंध बना रहा है, मतलब धीरे धीरे ये एक कूटनीति है, इसी पे बात की जा रही है और एक घेरने की बात की जा रही है। तो चाइना सी पर भारत की कैसी कूटनीति है इसके बारे में आपको यहाँ से जानकारी मिल जाएगी। आप इसे पढ़ें और थोड़ा सा देखें कि किस तरीके से रिश्ता ये बना रहा है भारत, है ना, तो ये देखना है आपको, ठीक है। इसके बाद है एक पेज नंबर एट पे आ, हमें पढ़ना है, जो है पढ़ना है it is possible to have partial app bans. अब कुछ ऐप ऐसे हैं जिनके कुछ पार्ट बहुत ही बुरे हैं, है ना, तो क्या यह संभव है कि उस ऐप का उस पार्ट, उस ऐप के उस पार्ट को हम बैन कर दें, बाकी चीज़ें चलती रहें, ताकि डिजिटल प्राइवेसी या डिजिटल जो धोखाधड़ी हो रही है उसके बारे में ऐसा ना हो, है ना। तो इस प्रकार की बातें यहाँ पे की गई हैं, तो आप इसे देख सकते हैं, है ना। तो ये आपको देखना है और ये समझना है कि क्या ऐसा संभव है। ऐसा संभव है दरअसल तकनीकी रूप से आप देखें तो ऐसा बिल्कुल संभव है, आसानी से की जा सकती है ऐसी चीज़ें। तो ये आपको यहाँ पे डिटेल मिल जाएगा, तो आप यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। इसके बाद जो है आगे सम, जो आगे हमें पढ़ना है वो पेज नंबर एट पे ही है। What is the National Research Foundation. National Research Foundation क्या है, क्यों बनाया गया है, है ना, और इसके फायदे क्या होंगे, इसी पे बात की गई है, तो आप इसे पढ़ सकते हैं, है ना। रिसर्च के लिए क्या सहूलियतें देगी सरकार और किस प्रकार से ये बढ़ावा देगी रिसर्च को, तो आप यहाँ से देख सकते हैं इसको, तो ये आप देख लेंगे। इसके बाद जो अगली न्यूज़ हमें पढ़नी है वो आईआईपी राइजेज 5.2 परसेंट, मतलब eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen में हमें जाना है सीधे, और पेज नंबर 14 पे जाना है। और आईआईपी राइजेज इंडस्ट्रियल आउटपुट जो एक्सपेंडेड है द फास्टर पेस, तो ये बहुत ज़्यादा बढ़ा है और ये एक महत्वपूर्ण है, इसको एक महत्वपूर्ण देखा जा सकता है, महत्वपूर्ण कारक के रूप में देखा जा सकता है यदि इंक्रीज करता है तो, ठीक है। Mining and manufacturing output increase a swifter rate 6.4% and 5.7% respectively in May, with the latter buoyed consumer durable shipping five month decline, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको देख लेंगे। इसके बाद जो अगली न्यूज़ है, Gambia mandate pre shipment testing for Indian pharma. ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि गाम्बिया जैसा देश भी आपके प्री शिपमेंट टेस्टिंग कर लेगा इंडियन फार्मा को, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी बच्चे मारे गए थे, आपको याद होगा गाम्बिया में लगभग 40 से ऊपर ही, मतलब 50 के ऊपर ही बच्चे मारे गए थे। और इसी के कारण से जो इंडियन फार्मा है, इंडियन दवाइयाँ हैं, उसको पहले प्री टेस्ट करेगा, then आप शिपमेंट के लिए वो रेडी करेगा, ठीक है। तो ये होना भी चाहिए, बहुत अच्छी बात है। उसके बाद एक न्यूज़ है जो पेज हमारे लास्ट दिया जाता है Hindu में, अब एक पेज है सेकंड करके, साइंस करके एक पेज होता है, welfare scheme may help poor children's brain growth normally, है ना। जो वेलफेयर स्कीम्स हैं, आपने देखा होगा कई सारे स्कीम्स चलते रहते हैं, आईसीडीएस है और एक पीला चावल या गोल्डन राइस जिसको कहते हैं, जिसमें विटामिन ए की मात्रा है, इस तरीके की जो स्कीम्स हैं वो जो बच्चे हैं उनको, उनके लिए सपोर्टिंग होगा। और इस पे पूरे विश्व में क्या चल रहा है इसके बारे में बात की गई है, एसडीजी गोल में क्या मामला है। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे तो शुरुआत ही करती है ये जो लेख है, in 1844 Friedrich Engels remark in a book the physical effect of living condition of the poor had their effect from the early life, है ना। पहले ही लाइफ में बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं, जैसे tuberculosis, rickets, typhoid, cholera and smallpox at representative the way which poverty in embodied, ना। तो इस प्रकार की चीज़ें होती हैं और इनको कैसे बचाया जा सकता है इसी के बारे में बात की गई है, तो आप इसे देख सकते हैं। और आपको यहाँ पे यह सोचना है कि और क्या-क्या किया जा सकता है इसके लिए, मॉल न्यूट्रिशन को कम करने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है, ताकि उनके जो मस्तिष्क हैं या जो भी पूरे अंग हैं उनको सही पोषण मिल सके, ताकि वो सही से काम कर सकें, तो हमारी मानवीय जो ज़रूरतें हैं वो पूरी होंगी। डेमोग्राफिक डिविडेंड, जैसे अभी कहा जाता है कि भारत में डेमोक्रेटिक डेमोग्राफिक डिविडेंड है, जनांकिकीय लाभांश है। जनांकिकीय लाभांश तब उत्पन्न होगा जब हमारे बच्चे स्वस्थ रहेंगे, एजुकेटेड रहेंगे, स्किल्स स्किल्ड रहेंगे, है ना, स्किल्ड रहेंगे, तभी वो डेमोग्राफिक डिविडेंड का लाभ हम ले सकते हैं, जनांकिकीय लाभांश ले सकते हैं, नहीं तो ऐसा कोई मामला नहीं बनेगा। तो इसी पे आपको देखना है और साथ ही साथ ये सोचना है कि किस प्रकार से हम और अच्छे तरीके से इसको किस प्रकार से बढ़ा सकते हैं, है ना। तो ये आपको देखना है, ठीक है दोस्तों। आज के लिए इतना ही है, आ, कल फिर मिलते हैं क्या और क्यों पढ़ें के साथ। यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।